भाईया, इस फिल्म का रिव्यू करते हुए मुझे बहुत डर लग रहा है, बहुत ज्यादा डर लग रहा है, मेरे हाथ पैर काँप रहे हैं, मैं पहले से बोल दूँ इस फिल्म को मैं 5 में से 5.5 स्टार देने वाला हूँ, जी हाँ, फिल्म जैसी भी हो, अच्छी बुरी ब बात खत्म हो जाती है, भाईया, 5 में से 5.5 स्टार, अकसर रिव्यू के बाद मैं फिल्मों को स्टार देता हूँ, लेकिन आज पहले से स्टार दे दिये, क्योंकि कही ऐसा ना हो कि भाईया, किसी को रिव्यू पसंद ना आ जाए, और हम पर कोई हमला हो जाए, यही कहानी ह है, फिल्म चुप की, सनी दियोल, दुलकर सल्मान की फिल्म मैंने देखी चुप, और कैसी लगी यह फिल्म और क्यों मैंने इसे 5 में से 5.5 स्टार पहले ही दे दिये, बताता हूँ जरा पूरा रिव्यू सुनियेगा, यह कहानी है फिल्म क्रिटिक्स की, जी हाँ, हमारे जैसे लोगों की जो आपको बताते हैं कि कौन सी फिल्म देखें और कौन सी ना देखें, अब भई, हमको जैसी फिल्म लगती है हम आपको बताते हैं, अगर अच्छी नहीं लगती तो हम कहते हैं अच्छी नहीं है, अच उसे ही critics का murder हो रहा है शहर में एक के बाद एक serial killer है जो critics का murder करता है और उनके माथे पर stars बना देता है जी हाँ वही star जो मैंने इस film को पहले ही पांच मैं से शाड़े पांच दे दिया है सनी देओल पुलिस वाले हैं उन पर जिम्मेदारी है बहुता है उस कातिल को ढूनने की, उस सीरियल किलर को ढूनने की, अब ऐसा भी नहीं है कि किसी फिल्म को खराब रेटिंग दी तो ही मडर हो रहे हैं। भाईया अच्छी रेटिंग देने पे भी मडर हो रहे हैं। अब ये क्या मामला है? और बीच में गुरुदत का एंगल गुरूदत की आखरी फिल्म कागस के फूल का जिक्र हो जाता है और घटना करम कुछ इस तरीके से घुमते हैं कि आपका दिमाग भी जो है वो घुम जाता है अब भाईया यही कहानी है कि क्रिटिक्स का मर्डर हो कौन रहा है कौन कर रहा है सनी दियोल इंवेस्टिगेट करत आरवालकी और यहां भी आरवालकी ने दिखा दिया कि फिल्में बनाना उनको बहुत अच्छे से आता है देखिए फिल्म में सस्पेंस बना रहता है लगातार बना रहता है कहीं कहीं फिल्म प्रिडिक्टेबल लगती है लेकिन तब भी आपका जो इंट्रस्ट है ना वो नहीं होता फिल्म में कुछ-कुछ सीन देखकर आप हैरान रह जाते हैं आप फिल जाते हैं मडर के सीन इतने विबत्स तरीके से दिखाए गए हैं कि आपको कई बार तो आँखें बंद करनी पड़ती हैं अब आक्टिंग की बात कर लेते हैं सनी दियोल की आक्टिंग इस मुझे अच्छी लगी पुलिस वाले के किरदार को सनी दियोल ने अच्छे तरीके से निभाया है और हाँ सबसे अच्छी बात है कि सनी दियोल ने इस फिल्म में 25-30 साल का लोणा बनने की कोशिश नहीं किये वो जितनी उम्र के हैं उतनी उम्र के दिखाए गए हैं सफेद उम्र तो है 50 के पार और रोमैंस करेंगे 25 की हिरोईन से वैसे रोमैंस इसमें सनी दियोल करते ही नहीं है इस फिल्म में आक्टिंग के मामले में बाजी मार ले गए हैं दुलकर सल्मान दुलकर सल्मान ने क्या कमाल की आक्टिंग की है आप उनके फैन हो जाते हैं दुलकर स गल्मान ने इस तरह से अपने किरदार को निभाया है कि बस उन्हें देखकर मज़ा आ जाता है। श्रिया धनवन्तरी भी हैं इस फिल्म में और उन्हों ने भी अपने किरदार को जबरतस तरीके से निभाया है। श्रिया की अक्टिंग एक दम टॉप नॉच है। पूजा भट बड़े परदे पर नजर आई हैं बहुत वक्त बात और मुझे पूजा भट को देखकर मज़ा आया, कम से कम मुझे लगा कि परदे पर कुछ अलग देखने को मिला, वरना पिछले दिनों हमने कुछ एक फिल्में ऐसी देखी हैं जिनमें लगा कि यार वही सब दिख रहा है, देखिए, मुझे कुल मिलाकर ये फिल्म अच्छी लगी, हाँ, भले ही ये फिल्म क्रिटिक्स को क्रिटिसाइज करती है, लेकिन फिल्म कही न कहीं आपको बांधे रखती है, फिल्म आपको एंटर्टेन करती है, आपको फिल्म देखकर मज़ा आता है, अब असली rating की बात कर लेते हैं पतलब डर तो लग रहा है मुझे rating देते हुए लेकिन फिर भी भाया काम तो करना है ये film भी यही बताती है कि अगर film अच्छी है तो उसको अच्छी कहो बुरी है तो बुरी कहो तो ये मेरे हिसाब से एक अच्छी film है और मैं इसे दूँगा पांच में से तीन नमबर